आने के तो आ जाते हैं, मगर यहाँ काम करने में गांड फटती है उनकी। तो मैं यही कहना चाहता हूँ, जो आ रहा है वो खुद अपने आप को जिम्मेदार हो तो सऊदी आए, नहीं तो अन्यथा ना आए। अगर उसको जानकारी हो तभी सऊदी आए, अन्यथा ना आए। नहीं यहाँ आने के बाद उल्टा सीधा बोले मुझको घर भेजो, यहाँ भेजो, वहाँ भेजो, तो इसमें क्या है कि आप खुद फंस जाओगे। तो आप लोग किसी से किसी को बुलाइएगा, उससे बात करके बुलाइएगा। तो दोस्तों ये मेन गेट दिख रहा होगा और ये फील्ड, यही जो मैंने कचड़ा पहली बार में वीडियो लाया था, यही मैं ला के कचड़ा यही फेंका था। तो मतलब यहीं लगाया था तो हमारे ऊपर फाइन आ गई थी ग्यारह सौ रियाल की। तो देख सकते हैं ये यहाँ मैंने कचरा पहले फेंका था, अब तो लोग फेंकने लगे, मतलब फर्स्ट टाइम हमने फेंका था कचरा। तो उसके बाद तो दोस्तों आ चुके हैं, देख सकते हैं ये अनिल भाई काट रहे हैं ये पेड़ पौधा। अब इस साइड में इधर है ये, अब इधर ले चलेंगे, इधर बाहर फेंकेंगे। तो अभी सब ही हम लोग बाहर निकालते हैं। अभी आए तत्काल में आया हूँ। तो दोस्तों भाई हम लोग इसको फेंकेंगे, देख सकते हैं अनिस भाई उधर खड़े, वो ले चलेंगे उधर, ये हमें ले चलूँगा। तो दोस्तों अभी मैं बैठा हूँ सुदानी भाई के पास में, पास में ही देख सकते हैं, ये दिख रहा होगा आपको उधर ये ऊँट ऊँट उनका है। तो फिलहाल वो जा रहे चारा डालने, देख रहा हो, दिख रहा होगा आपको, थोड़ा सा दूरी दिखाएंगे, दिख रहेंगे। तो दोस्तों अभी मैं आया हूँ सुदानी भाई के पास, थोड़ा सा काम था इस वजह से आया हूँ। इनका ये रूम है, किचन है, इधर बकरियाँ हैं, इधर बैठे हैं हम लोग, चाय साय पियेंगे। तो दोस्तों आप लोग जो भाई हमारे यहाँ काम करते हैं, जिससे ऊँट बकरी वाला काम करते हैं, तो प्लीज़ वो लोग कमेंट करें, वो लोग कैसे रहते हैं, कैसी ज़िंदगी उनकी है, कैसे क्या है, थोड़ा सा बताइएगा। हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे हो दोस्तों। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा ये हमारे रूम का लोकेशन, वो देख सकते हैं, वो जो रखा है सोफा, वो सोफा दिख रहा है आपको, दिखा दे जूम करके, दिख रहा। ये अनिल भाई ने दिया था, मैं गया था लाने के लिए यानी कल। तो देख सकते हैं कैसा लोकेशन दिख रहा है सुबह सुबह का। आपको देखो सूरज भगवान निकल रहे हैं सुबह सुबह। तो दोस्तों आज वीडियो में कुछ अलग होने वाला है, हम आपको बताएंगे वीडियो में क्या कैसा क्या हुआ। अगर आप लोग हमारे भाई जितने सऊदी में हैं, अगर वो आदमी बुलाते हैं तो वो खुद के जिम्मेदार होते हैं। क्यों कि जैसे कि मैं, तो दोस्तों वीडियो पूरा फुल दिखाएंगे, आपको लोकेशन भी दिखाते रहेंगे कैसा क्या हमारे साथ घटना हुई और सऊदी ने हमें कैसे प्रताड़ित किया और कैसे हमें जोर ज़बरदस्ती दबाव बनाया। तो आज पूरा हम अभी इस वीडियो माध्यम दिखाएंगे, मतलब बताएंगे, दिखाएंगे भी कि कैसा कैसा लोग करते हैं, कराते हैं। मतलब कि आदमी बुला के तो बुला देते हैं, फिर उसके बाद आदमी आके चला जाता है। मतलब आके जाने में बोलता कि मैं घर जाऊंगा तो उसमें कितना पैसा भरना पड़ता है और लोगों को क्या कष्ट सहना पड़ता है। तो आज इस वीडियो में पूरा दोस्तों जानकारी दूंगा आपको। तो कृपया करके आप लोग ऐसा मत करें। अगर आप लोग बुलाते हो तो उनसे एडवांस पैसा ले लो, ताकि आपको ज़िंदगी भर ऐसा ना सोचने पड़े। तो आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों, लोकेशन भी दिखा देंगे, इधर साइड चलेंगे, दिख रहा होगा। और इस साइड मेरा इस तरह दिख रहा, पूरा दिख रहा होगा आपको यहाँ से वहाँ तक, देख ये वहाँ से यहाँ तक पूरा इस तरह दिख रहा है। तो आपको लोकेशन भी दिखाएंगे और आपको बताएंगे भी कि आप ऐसे मत कीजिएगा, ताकि ताकि आपके ऊपर ऐसा इल्ज़ाम लगे, आपको यहाँ जेल में जाना पड़े। तो दोस्तों आप कहते नहीं है, जो थोड़ा सा आदमी बड़ा हो जाए तो थोड़ा सा उसकी कीमत कदर अपने आप को कम कर ले। मतलब बड़ा हो जाए तो अपनी इज़्ज़त को बेच खाए। वही आज इसमें लगा है। तो दोस्तों आइए चलते हैं उधर, साइड में लोकेशन भी दिखाएँगे आपको, बातें करते रहेंगे। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ फ़ील्ड में, देख सकते हैं ये कैमरा वाला ये आदमी मैंने बुलाया था, इस साइड देख सकते हैं पूरा ये महल। ये पहले दोस्तों ये घर था बात्र बस, फिर उसके बाद ये बना, फिर इसके बाद ये बना, फिर इसके बाद ये बना, इसके बाद ये पुराने जितने हैं दिख रहे होंगे आपको, ये सब पुराना है जितना दिख रहा है, वो आज काम लगाए मजरा के खेत है। तो दोस्तों सब इसमें क्या है कि अभी इस समय जहाँ मैं हूँ इस एरिया में, तो इस एरिया में इतना घर बन रहा है दोस्तों, सब आदमी बाहर से आके बस रहे हैं यहाँ। बाहर आके बसने का रीज़न क्या है, जैसे लोग सिटी में रहते हैं ना, सिटी की आवाज़ें दूसरा रहती है, तो वहाँ लोग मतलब कि परेशान हो जा रहे हैं। तो इसी वजह से लोग बाहर के आग बजाय आप गांव में देहात में आके बसने हैं। ये हम लोग देहात एरिया में हैं। तो देखिए दिख रहा होगा आपको ये ये मैंने बंदा बुलाया था, हमारी बुराई किया था, ये दिख रहा होगा आपको ये कितने यहाँ से तक है। तो तो दोस्तों ये मेन गेट दिख रहा होगा, और ये फील्ड यही जो मैंने कचरा पहली बार में वीडियो डाला था, यही मैं ला के कचरा यही फेंका था। तो मतलब यहीं लगाया था तो हमारे ऊपर फाइन आ गई थी ग्यारह सौ रियाल की। तो देख सकते हैं ये यहाँ मैंने कचरा पहले फेंका था, अब तो लोग फेंकने लगे, मतलब फर्स्ट टाइम हमने फेंका था कचरा। तो उसके बाद यही जो ये सामने दिख रहा है आपको, ये सामने वाले आदमी ने कैमरा लगाया, साइड में दिखाएंगे आपको, कैमरा लगाया, कैमरा में दिख गया तो आदमी बोला कि हमारे सामने हमारे सामने कचरा कचरा फेंके, तो इसी वजह से ग्यारह रुपया मुखालवा था, तो यानी मतलब प्लांटी भरनी पड़ी थी। तो दोस्तों देख सकते हैं ये इस तरह पूरा ये आपको दिख रहा होगा ये हर यहाँ दोस्तों, यहाँ क्या है वो जो दिख रहा है वो आपको दिख रहा है, जूम कर दिखाएंगे, थोड़ा पास चलेंगे, दिख रहा होगा आपको ये इस तरह जो दिख रहा है, ये सामने जो दिख रहा है इस तरह, इसमें इसमें कैमरा लगा अभी। दोस्तों इस समय पूरे सऊदी की बात कर रहे हैं, चाहे छोटा इस तरह चाहे बड़ा इस तरह हो, कैमरा सब में लगा रहता है। कैमरा का मतलब कि अब आम बात हो गई, कैमरा यहाँ साढ़े तीन सौ साढ़े चार सौ मिलता है पूरा सेट। तो मोबाइल में कैमरे सेट करके आप चाहे जहाँ बैठे रहो, आप यहाँ का लोकेशन देखते रहोगे हमेशा। ये ऐसा सिस्टम हो गया दोस्तों अब यहाँ। तो दोस्तों <clears throat> सऊदी का रूल्स इतना चेंज हो चुका है, इतना चेंज हो चुका है दोस्तों कि आप शायद जो पहले आदमी दस साल पंद्रह साल बीस साल काम कर गए, अगर वो आप यहाँ आए करें तो उनको पता चल जाए कि कैसा सिस्टम यहाँ चेंज हुआ है। तो हमें खुद पता है यहाँ का सिस्टम कैसे चेंज हो गया, इतने सालों में रहा हमको पता है। देखो ये, देखो ये भी नया घर बन रहा है इस साइड में, ये खजूर वाला मजरा है, ये इसमें इसी में कैमरा लगा, ये यहाँ से खजूर है, और उधर ये सुदानी रहता है यहाँ।
देखो इसके सुदान के पास में आके ये इसकी गाड़ी है, खड़ी है। ये उसका गेट में ये रहता है, ये काम करता है करीब इसके पास पाँच इस तरह हैं, मतलब इसके तीन, मतलब कि इसके दो बेटे और ये तीन इस तरह देखते हैं, समझ लीजिए। सबकी सैलरी बाईस रुपये अठारह रुपये ऐसी सैलरी है सुदान की, समझ लीजिए। और ये रोड में ये कंपनी का, ये प्लास्टिक कंपनी वाला ये ग्राउंड है ये। आइए आप दिखाते हैं। तो दोस्तों अब इस समय सऊदी में भी छोट बड़ा आदमी, मतलब आदमी देखने लगे। कैसे कि जो छोटा है उसको दबाया जाता है, जो बड़ा है उसको उठाया जाता है। अब ये सिस्टम यहाँ चलने लगा है। पहले तो मैं जब था दोस्तों कुछ नहीं होता था, कैसा क्या होता है, आदमी को लोगों को गिफ्ट मिलता था, तोहफा मिलता था, हदिया बोलते हैं यहाँ मिलता था। अब वो ज़माना बिल्कुल चला गया दोस्तों यहाँ सिस्टम में। तो दोस्तों ये जो इस तरह दिख रहा है, देखा अभी नया बन रहा है। हालांकि वीज़ा इसमें मैं ही लूँगा क्योंकि बगल में मेरा दोस्त हिंदी है, तो वो वीज़ा लेगा ज़रूर, लेगा ज़रूर। क्यों? क्योंकि इसमें चार आदमी ज़रूरत है, मतलब बहुत बड़ा। यहाँ देखो, देखो यहाँ से लेके वहाँ तक, यानी मतलब इसमें चार आदमी ज़रूरत होगी। तो इस वजह से हमको वीज़ा इसमें मिल सकता है, दो या एक, बस ज़्यादा नहीं। तो दोस्तों ये पेड़ जो दिख रहा है आपको, ये पेड़, ये इसका फूल बहुत महकता है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महकता है। इतना महकता है कि समझ लीजिए आप देखो, शायद अगर हो तो आपको दिखाते फूल तोड़कर। तो दोस्तों इसका फूल जो बहुत महकता है, अगर आप करीब 200 मीटर 300 मीटर दूर रहोगे तो इसका महकता रहेगा। इसमें पूरा फूल झड़ गए दोस्तों, ये देख सकती है जितना फूल है ये, ये सब झड़ गए जितने हैं, पूरा फूल ही झड़े हुए हैं। तो फूल नहीं मिला एक भी, नहीं आपको दिखाते कितनी महक इसमें। यहाँ से वहाँ तक ये, ये दोस्तों कंपनी है, ये प्लास्टिक वाली। ये रोड के बगल में एकदम है, देख सकते हैं, ये एकदम रोड के बगल में है। इधर ये रोड गई है, देख सकते हैं ये रोड मार्केट की गई रोड, ये सीधा ये भी मार्केट की गई है। ये यहाँ से लेकर वहाँ तक नई नई बिल्डिंग बन रही है, वहाँ तक ये, ये बीच में कंपनी प्लास्टिक दिख रहा है ना, ऊंचा ऊंचा। हम आपको थोड़ा दूरी करके दिखाते हैं। तो ये देखो दोस्तों, ये इतना घर ये है जो पूरा बना हुआ है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये पूरी कंपनी है, यहाँ से वहाँ तक पूरा है। अभी नया इसमें काम चालू हो गया है। तो दोस्तों आ चुके हैं, देख सकते हैं ये अनिल भाई काट रहे हैं ये पेड़ पौधा। अब इस साइड भी इधर है ये, अब इधर ले चलेंगे, इधर बाहर फेंकेंगे।
कर दिए तो आप आप नहीं।
तो अभी इस समय ही हम लोग बाहर निकालते हैं, अभी आए तत्काल में आया हूँ।
या पैंटिया देखते हैं।
तो दोस्तों भाई हम लोग इसको फेंकेंगे, देख सकते हैं अनीस भाई उधर खड़े हैं, वो ले चलेंगे उधर, ये हमें ले चलूँगा।
हम है तो मेरे कह रहा है ढाई बजे बाहर में कह रहा चला यार अनीस, हम कहें हमार झांट जाई।
हाँ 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 हाँ। तो भाई अनीस भाई
तो कहे चला यार अनीस, हम कहें हम ना जाबे।
हाँ
हैं तो फिर बाद में हनी वो सोचिस बिल हमारे रियाल के बेच ले मसरिया से।
हाँ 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 हाँ।
तो फिर पंद्रह रुपया बोरी।
कितने कितने बेचते रहन? अच्छा पंद्रह रुपये अच्छा ये लागे लेखा का लागे नहीं यार, कादे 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 लग जाइए।
मुबंधा बोरी। नहीं लागी होगी ना हमरे। हम ही के
तो अनीस भाई का क्या बोला थी यार ये अरबी में?
एका बोला थे बुर तुकाल।
बुर्तकाल।
हाँ।
तो दोस्तों इसे बुर्तकाल भी बोलते हैं देखो, और इसे यहाँ त्रिंज भी बोलते हैं, ऐसा है।
तो ये बच्चों की, बच्चों बच्चों देखिए ये साइकिल है, कितनी अच्छी अच्छी साइकिल है ये छोटी छोटी।
बुर गेदा बोला थे।
ये देखो, मैंने भी अपने बच्चे के लिए ख़रीदा था ऐसी। ये कुर्सियाँ हैं, जब आदमी कोई मशीन चलाता है, पानी छिड़काव करने, दवाई, दवा छिड़काव वाली मशीन है, इसमें दवा डाली जाती है और इसके बाद ये सब सिस्टम इससे लगा हुआ है। बहुत पुराना दिखा लालटेन, ज़िंदगी में आज यहाँ सऊदी में मैंने देखा पहली बार लालटेन। तो ये दवाइयाँ रखी हुई हैं। दोस्तों अभी मैं बैठा हूँ सुदानी भाई के पास में पास में ही देख सकते हैं, ये दिख रहा होगा आपको, उधर ये ऊँट ऊँट उनका है। तो फिलहाल वो जा रहे चारा डालने, देख रहा हो, दिख रहा होगा आपको, थोड़ा सा दूरी दिखाएंगे, दिख रहेंगे। तो दोस्तों अभी मैं आया हूँ सुदानी भाई के पास, थोड़ा सा काम था इस वजह से आया हूँ। इनका ये रूम है, किचन है, इधर बकरियाँ हैं, इधर बैठे हैं हम लोग, चाय शाय पियेंगे। तो दोस्तों आप लोग जो भाई हमारे यहाँ काम करते हैं, जैसे ऊँट बकरी वाला काम करते हैं, तो प्लीज़ वो लोग कमेंट करें, वो लोग कैसे रहते हैं, कैसी ज़िंदगी उनकी है, कैसे क्या है, थोड़ा सा बताइएगा। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ अपने रूम में, तो अभी बना रहा हूँ, दिखाते हैं आप क्या बना रहे हैं। तो देख सकते हैं ये बना रहे हैं अभी चावल, साथ में बैगन है, आलू है, टमाटर है, सब कुछ डाला हूँ, इकट्ठा डाल दिया हूँ। तो दोस्तों सऊदी में यही खाना पड़ता है दोपहर में, जैसे कि आदमी कोई चावल मुर्गी के साथ में खाता है, कोई आलू के साथ में खाता है, जैसे कि बहुत लोग हमारे भाई आते जो ऊँट के काम में आते हैं, बकरी के काम में आते हैं, तो यही खाते हैं अधिकतर। चावल बना के सूखा बस, उनको दाल चावल से मतलब मिलता रहता है, मगर ज़्यादा पसंद नहीं करते, इकट्ठा डाल देते हैं, इकट्ठा बन जाता है। उसके बाद मटर भी डाल देंगे। तो दोस्तों मैं ये बताने वाला था आप लोगों की कि जो लोग हमारे भाई यहाँ सऊदी में हैं, अगर आप लोग को बुलाते हैं, जैसे हमारे इंडिया में लोग भाई हैं, जैसे यहाँ हम लोग वीज़ा निकाल के देते हैं, तो जो हमारे भाई यहाँ हैं वो कृपया करके उनसे पैसा ले लिया करें। क्यों? क्योंकि पैसा लिए, पैसा लेने का मतलब रीज़न क्या है कि यहाँ, और हाँ अगर जो वीज़ा दे यहाँ सऊदी में, सऊदी, उससे भी आप पैसा हज़ार रियाल या पाँच सौ रियाल या आठ सौ रियाल आप उससे पैसा ले लीजिए, ताकि आपको पकड़ रहे। क्यों? क्योंकि अगर आता है सऊदी, मतलब आता है आदमी अपने इंडिया से, आप बुलाते हो तो यहाँ काम नहीं करता, जैसे एक महीना काम किया तो बोलेगा मैं घर जाऊंगा, जैसे एक हफ्ते आया और बोलेगा मैं नहीं काम करूंगा, तो उसमें क्या होता है सऊदी लोग तुम्हारे ऊपर नाराज़ हो जाएंगे, आपसे पैसा मांगेंगे कि बोलेंगे आप चार हज़ार रियाल, साढ़े चार हज़ार रियाल, पाँच हज़ार रियाल दो तो मैं इनको घर भेजूंगा। तो इसमें क्या होता आप लोग फंस जाते हो। मतलब कि जैसे हम लोग हैं, ये घटना मेरे साथ हुई है, मैं आपको बता रहा हूँ, तो आप लोग फंस जाते हो। इसी वजह से आप लोग कृपया करके हाथ जोड़ के आप लोग पैसा ले लीजिएगा। क्यों? क्योंकि पैसा लेने का रीजन क्या है, आप ऊपर हाथ करना नहीं रहेगा। आप तरसू को पैसा दोगे सऊदी का होगा, वीजा का कितना खर्च, अब तो वीजा का दोस्तों खर्चा होने लगा, वीजा का दो हज़ार रियाल और प्लस वकाले का सत्रह सौ रियाल, तो जोड़ के सैंतीस सौ रियाल होता है, प्लस उसका जो खर्चा होता है यहाँ ऑफिस में कितना कैसा निकालने का, ये उसमें होता है। तो दोस्तों आप लोग सोच समझ बुलाइएगा आदमी, मैं अपनी कहानी बता रहा हूँ, मेरे साथ जो गुजरी है, मैं आदमी बुलाया था तो मैं उस हमारे साथ में क्या हुआ कैसा हुआ हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों फिलहाल मैं एक आदमी बुलाया लखनऊ से, करीब हो गया करीब अभी गए उसको पाँच छः दिन हुआ। तो दोस्तों मैं उसको बुलाया मतलब फ्री, मैंने फ्री वीज़ा लिया, फ्री सब कुछ बुलाया, सब कुछ दिया। मैं उसको बुला के कहाँ ले आया, मतलब रियाद में, हाउस ड्राइवर में। देखो सऊदी हैं, आने के बाद तुमसे क्या करवाते हैं, हाई ड्राइवर के लिए तुम आए हो तो तुमको हाई ड्राइवर दे रहा। तो उनको दोस्तों बुलाया रियाद में, रिसीव करने मैं नहीं गया तो उसका कफिल गया, लेके आया। तीन चार दिन तक उनको ड्राइवरी दिखाया, उनको गाड़ी ठीक से नहीं आती थी। पहले नंबर तो ये पकड़ा गया बंदा जो कि उसको गाड़ी ठीक से नहीं चलानी आती थी, मतलब कि बोला था कि इंडिया में गाड़ी चला लेता हूँ और बढ़िया कर लूँगा। आने के बाद दस दिन तक उनको मतलब पाँच दिन उनको गाड़ी दिया, ठीक से गाड़ी नहीं चला पाए बिल्कुल। तो सऊदी बोला चलो मैं ठीक है इनको ट्रेनिंग दे दूंगा। तो ट्रेनिंग ले के मतलब कि उसके पास ऊँट था दस पंद्रह, नहीं मतलब कि शायद बीस पच्चीस ऊँट था। तो मैं ध्यान से देखा नहीं, वो वीडियो बना के भेजा था तो मैं देखा था। तो इनको करीब यहाँ से ढाई किलोमीटर है, वो उनको ले गया, ले जाने के तीन दफ़ा बच गए नहीं, ये लड़ा देते गाड़ी, लड़ा देते तो क्यों जो कौन जिम्मेदार होता, मैं होता। तो वो तत्काल फ़ोन हमारे लगा पास लगाया, सऊदी बोला कि बोला कि ये बंदा गाड़ी नहीं चला पाता, आप हमको गलत आदमी दिए हो। तो मेरा और दिमाग चकरा गया दोस्तों कि मैं बताओ बंदा ठीक दिया, अब इसके बाद इसे बोल रहा है कि आ, बोल रहा है कि आप ये हमको बंदा गलत दिए हो। तो दोस्तों उसमें फिर मैं तो सोचा यार चलो कोई मुश्किल, मैं उससे बात करा जो बंदा बुलाया था, तो यार तुम गाड़ी नहीं चला पाता, झूठ के बोला कि मैं गाड़ी चला लेता हूँ यार। तो बात किया, बोला कि कुछ समय दो, तो मैंने उसको सात दिन तक समय दिया। तो दोस्तों वो ले जा रहा था, लेके गया ऊँट में, ऊँट के काम में ले गया, उनको गाड़ी देता था घास भी लाने के लिए, गाड़ी भी देता था। तो वहाँ भी गाड़ी नहीं ठीक चला पाए। फिर उसके बाद सऊदी बोलने लगा कि ये आदमी हमको नहीं चाहिए। तो मात्र एक दिन उन, उनके साथ में ऊँट का काम कराया, जैसे कि बोला कि चारा डाल दो और ये पानी दे दो, बस यही काम उससे कराया। तो उसमें ये नाराज़ हो गए कि भाई मैं काम नहीं करूँगा, मैं जाऊँगा घर। तो सऊदी क्या बोला, सऊदी बोला कि तुम इतना पैसा दे दो और जाओ घर, कोई हमसे मतलब नहीं है आप, क्योंकि हमारा जो वीज़ा का पैसा हुआ लगा हुआ है आप दे दो, आराम से चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं। तो सब वो नहीं दे पा रहा था। तो सऊदी हमारे ऊपर अफेक्ट बोला कि मेरा नाम है मोहम्मद, बोलता है वो लोग सऊदी लोग जानते हैं सब, अधिकतर बोलते हैं मोहम्मद मोहम्मद। तो बोला कि या मोहम्मद हादा नफर एक बार रोह। तो हमने यार हमारा दिमाग चक्री आ गया यार, वो आदमी बोल रहा कि नहीं काम करेंगे, वो आदमी कह रहा बोलने कि नहीं जाएंगे। तो दोस्तों आप लोग जैसे कि आदमी आता है, हालांकि मैं पैसा नहीं लिया, तो मैंने सऊदी से बोला, इससे बोला देख भाई अगर तुमको घर जाना है तो जिसका उतना खर्चा सैंतीस रियाल या चार हज़ार उसको दे दो, चले जाओ। तो बोला हाँ हाँ ठीक है मैं अपना व्यवस्था करूँगा इधर उधर से। तो दोस्तों वो व्यवस्था नहीं कर पाया, अपने भाई से दो हज़ार लिया, फिर मैं यहाँ से पैसा मेरा खर्चा जो हुआ दो हज़ार रियाल मैं उसको दिया, तो उसको सऊदी घर भेजा। फिर उसके बाद दोस्तों घर भेजने का मतलब खुर्च पेपर हर चीज़ सब कुछ दे के मैंने उसको घर भिजवाया। तो मैं यही कहना चाहता हूँ दोस्तों, सऊदी अगर आप बुलाते हो आदमी, चाहे फ्री हो चाहे जैसे हो, आप पैसा ले लिया करो। क्यों? पैसा लेने का आपका रीजन रहेगा, आपके ऊपर ज़िम्मेदारी रहती है। यहाँ कुछ भी होता है उसको सैलरी नहीं मिलती है। पहले नंबर आपकी ज़िम्मेदारी उसको बुलाने में क्या है, जैसे आप बुलाते हो उसके पास ज़िम्मेदारी ये खत मतलब कि आपकी रहती है, सैलरी तक उसको रहने तक ज़िम्मेदारी रहती है, खाना तक ज़िम्मेदारी रहती है। तो उसको क्या कहते हैं दोस्तों, आप लोग जब बुलाओ पूरी बात करके बुलाओ कि भाई ऐसा ऐसा काम है, अगर आप आओगे काम करोगे तो ठीक है, नहीं करोगे तो आप कितना दे के आपको घर भेजना पड़ेगा। तो आप लोग जैसे कि बुलाए हो आप, आज चला आया बंदा, आप उससे इतना बात किए हो कि हाँ भाई इतना पैसा लगेगा तो आओगे आओ नहीं, अगर आता है आदमी ठीक है, नहीं आता तो आप छोड़ दो, नहीं तो आप खुद आप बहुत मुश्किल में हो जाओ। क्यों? क्योंकि यहाँ का सऊदी लोग रूल्स बहुत चेंज हो चुका है। तो इसी कहते हैं ना, जो बड़े लोग थोड़ा हो जाते हैं ना तो रुआब जमाने लगते हैं, तो वो बंदा भी थोड़ा सा रुआब जना लेगा हमारे ऊपर। और वो सऊदी भी बोला कि तुम इसको बुलाओ तुम पैसे दो, और ये बोलने लगा तुम हमको बुलाए हमको भेजो। तो समझ लीजिए दोनों तरफ़ से आप दाबे जाओगे, सऊदी उधर से तुमको टार्चर करेगा और ये इधर से तुमको टार्चर करेगा, उसको घर वाले इधर से टार्चर करेंगे। तो दोस्तों आप लोग सोच समझ के आदमी बुलाइएगा ताकि आपके ऊपर कोई अफेक्ट ना पड़े। नहीं तो वो देखते हैं भाई लोग बहुत लोग बुला लेते हैं, भेज देते हैं जंगल में काम करने के लिए, ऊँट चरवाते हैं, बकरी चरवाते हैं, वो लोग फंसे रहते हैं। तो इसमें क्या है कि लोग फंस जाते हैं, रोते हैं, फिर कोई सुसाइड कर लेता है, कोई आ, रोता है, कोई काम नहीं करता तो सऊदी मारते हैं। तो ऐसे ऐसे होता है दोस्तों, बहुत ज़्यादा है कि जैसे कि बहुत लोग पैसा लगा के बुलाए हैं तो उनका वीज़ा वसूल लेते हैं पूरा छः महीना, अगर चार हज़ार लगा तो उनको आठ महीना काम करा के भेज देते हैं। यही सिस्टम है दोस्तों यहाँ का। तो हालांकि इस समय सिस्टम चेंज हुआ है, थोड़ा थोड़ा ज़्यादा नहीं चेंज हुआ। जैसे कि अभी कोई पिक्चर निकली थी गॉड लाइफ, अच्छी थी पिक्चर, बढ़िया थी, तो इनके लिए ही बनाया था, कोई अपने इंडियन का आदमी था, सही थी। कुछ आदमी देख के कुछ अनुभव किए, बहुत लोग वीडियो बनाने लगे कि हमारा सऊदी ठीक है, ये है वो है, सब ऐसे बना लेंगे दोस्तों। तो कुछ ये लोग डरने लगे, नहीं तो फिर सीधा आपको काम कराते थे आठ महीना नौ महीना काम करा के तो भेजते थे, आपको वैसे पैसा जाता था, सैलरी भी वैसे। तो दोस्तों मैं यही कहूँगा, आप लोग जितने लोग बुलाइएगा हमारे भाई जितने सऊदी में हैं, तो प्लीज़ आप लोग पैसा ले लिया करें ताकि आपको दिक्कत ना हो। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी मेरी, अगर थोड़ा सा अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे लिए एक लाइक कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि आपको हर एक वीडियो देखने को मिले, हमारे यहाँ कैसा क्या होता है, कैसा नहीं, कैसा क्या मैं करता हूँ क्या नहीं, आपको पूरा वीडियो मिलेगा। तो दोस्तों चलते मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।